अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to educational globe. एक बार फिर आपके साथ हाजिर है सर Samiullah Ramzan एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों ये देखें जैसे कि गवर्नमेंट ऑफ सिंध की तरफ से जो आज संडे के दिन जो है ये पोस्टेस आई हुई हैं, ठीक है। और ये जो है इसकी जो लास्ट डेट है यहाँ पे लिखी गई है 30 नवंबर 2021 है, ठीक है, यानी कि आपके पास पूरा मंथ पड़ा हुआ है। और ये जो है वो services general, general administration and coordination department में पोस्टर्स हैं और बी पी एस 5 से लेकर बी पी एस 15 तक हैं, ठीक है। लेकिन काफ़ी सारे दोस्त जो हैं इसमें परेशान हो रहे हैं कि सर ये पोस्टर्स आखिर हैं कौन सी, कौन कौन सी पोस्ट है, इसमें मेंशन तो नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको जो है मैं इस वीडियो में क्लियर करूंगा, उसके लिए आपको जो है ये वीडियो इन तक देखनी होगी। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें, ठीक है। तो चलिए अभी हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो भाई ये, अ, अप्रूव की गई है कैबिनेट से। कब अप्रूव की गई थी ये पोस्टर्स? 24 दिसंबर 2019 को की गई थी, ठीक है। अब इसके हम पॉइंट्स पढ़ते हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। पॉइंट नंबर 1 में यहाँ पे लिखा गया है कि there shall be a separate test for each category, graduation, intermediate और मैट्रिक, ठीक है। इनमें तीन कैटेगरीज हैं, सबकी टेस्ट जो होगी वो अलग अलग होगी, सेपरेट होगी। और इसकी जो कट ऑफ मार्क्स होंगी, कट ऑफ परसेंटेज होगी वो 40 होगी। लेकिन, अ, मतलब कि आपकी जो, अ, 100 मार्क्स होंगी तो उसमें से आपका जो, अ, कट ऑफ होगा वो 40 पे होगा, यानी कि 40 पे पास होगा, ठीक है। उसके बाद जो है वो the test result shall be valid for 3 years, आपका जो टेस्ट रिजल्ट होगा वो 3 सालों तक जो है वो वैलिड होगा। कैसे? जैसे कोई एक्सपायरी डेट होती है, जैसे कोई आपका सी एन आई सी 10 ईयर्स के बाद एक्सपायर हो जाता है, या फिर कोई, अ, मेडिसिन होती है उस पर एक्सपायरी डेट लिखी हुई होती है, ऐसे ही आपकी ये पोस्ट्स जो होंगी वो 3 साल तक वैलिड होंगी, 3 साल के बाद जो है वो एक्सपायर हो जाएंगी, ठीक है। कैसे? मतलब कि अगर आप कोई भी टेस्ट देते हैं, फॉर एग्जांपल कोई भी पोस्ट है वो आपके डिस्ट्रिक्ट में सिर्फ 3 पोस्ट्स हैं, ठीक है, कोई बंदा या फिर कोई दूसरा कैंडिडेट जो है वो, अ, हाईएस्ट मार्क्स ले लेता है, आपकी जो 4th नंबर पे मार्क्स हैं या फिर 5th नंबर पे मार्क्स हैं, तो फिर आप जो है वो फिर वेटिंग में आ जाएंगे। फिर 3 साल तक दोबारा जो भी उसकी, अ, उस डिपार्टमेंट में पोस्टेस आएंगी या फिर किसी भी डिपार्टमेंट में आएंगी तो फिर आपको प्रेफरेंस देंगे, ठीक है। यानी कि इनके जो भी सिंध गवर्नमेंट ऑफ सिंध की जो भी, अ, जो भी डिपार्टमेंट्स हैं, ठीक है, तो उनमें जो भी पोस्टर्स आएंगी तो फिर आपको प्रेफरेंस देंगे, ठीक है। पॉइंट नंबर 3 में है, 4 में है कि the interviews will be conducted by the concern department selection committees specified under the rule number 5, ठीक है। और जो इनका जो, अ, रूल जो है वो 1974, ठीक है, जो भी आर्टिकल है इनका उसके तहत जो भी वो इंटरव्यूज लिए जाएंगे। और इसका जो नोटिफिकेशन है वो ऑलरेडी जारी, जारी किया गया है, अ, गवर्नमेंट ऑफ सिंध की तरफ से, ठीक है। उसके बाद जो है पॉइंट नंबर 5 में कह रहा है the tests will be conducted at divisional headquarter. Divisional headquarter में जो है टेस्ट्स कंडक्ट होंगी, जैसे पी एस सी और जे एस टी के टेस्ट्स हुए थे उस तरीके से, ठीक है। उसके बाद इसकी एज रिक्वायरमेंट्स है वो 18 से लेकर 30 ईयर्स तक है। इसकी रिलैक्सेशन भी है वो हम नीचे पढ़ेंगे, ठीक है। और, अ, उसके बाद जो है वो the sample test paper will be uploaded on the website, ठीक है। इस वेबसाइट पे जो है वो सैम्पल टेस्ट पेपर, अ, अपलोड होगा।
अभी तक नहीं हुआ है, लेकिन इसका जो आपका जो सिलेबस है वो सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड का सिलेबस है, क्लास वन से लेकर क्लास इंटर तक। मेरे चैनल पे ऑलरेडी जो है बहुत सारी वीडियोस अपलोडेड हैं, क्लास फोर से लेकर क्लास एट तक मेरे चैनल पे सारी वीडियोस अपलोडेड हैं और आगे भी मैं वीडियोस अपलोड करूंगा, ठीक है। इसमें तीन कैटेगरीज हैं, ग्रेजुएशन की कैटेगरी है, इंटरमीडिएट की है, मेट्रिकुलेशन की है। इसमें आपको आपके जो इन डिग्रीज में जो परसेंटेज हो वो कम से कम 45 परसेंट आपकी मार्क्स होना लाजमी है, ठीक है। अगर आपकी कम होंगी, 43 होंगी, 44 होंगी तो फिर आप एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। उसके बाद नीचे आते हैं टर्म्स एंड कंडीशन, ये भी आपको रीड करना बहुत ही लाजमी है क्योंकि इन टर्म्स एंड कंडीशन के थ्रू अगर आप ये रीड करेंगे तो ही आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी, तो ही आपको पता चलेगा कौन कौन सी पोस्टें पोस्टर्स होंगी। तो भाई ये पोस्टर्स जो हैं ये आपकी टीचिंग कैटेगरी की पोस्टर्स भी हो सकती हैं, नॉन टीचिंग कैटेगरी की पोस्टर्स भी हो सकती हैं, ठीक है। जो भी पोस्टर्स हैं सारी अनाउंस करेंगे ये बाद में, और इसका टेस्ट जो होगा वो एक ही होगा, स्क्रीनिंग टेस्ट, ठीक है, जो कि तीन साल तक वैलिड होगा। इसमें हम पॉइंट नंबर वन में जो है वो आपको कह रहा है कि आपका जो डोमिसाइल हो वो सिंध प्रोविंस का होना चाहिए, ठीक है। आप अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन, ठीक है। जैसे आपने पीएससी और जेएससी में अप्लाई किया था, अगर किसी का अकाउंट ऑलरेडी वहाँ पे बना हुआ है STS पोर्टल पे तो उसको दूसरी मरतबा अकाउंट बनाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। और ये मैं आपको अप्लाई करके भी दिखाऊंगा कि कैसे अप्लाई होगा, ठीक है। पहले मैं सारी चीज़ें आपको क्लियर कर दूँ, ठीक है। उसके बाद पॉइंट नंबर टू में कि भाई आप सारी चीज़ें अपलोड कर दें, भाई जिसने सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दें, जिसने ऑलरेडी जो है पी एस टी जे में अपलोड अप्लाई किया है तो उनके डॉक्यूमेंट्स ऑलरेडी अपलोडेड हैं, उनको दोबारा डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद जो है वो ये सारी चीज़ें बोल रहा है कि डॉक्यूमेंट्स में जो जो चीज़ें होंगी, ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट है, इंटरमीडिएट का है, मैट्रिक का है, ठीक है, डोमिसाइल पीआरसी है, फोटोग्राफ्स है, सीएनआईसी है, और जो डिसेबल्ड पर्सन है उसका जो सीएनआईसी व्हील चेयर के लोगो वाला सीएनआईसी वो अपलोड करना होगा, ठीक है। उसके बाद after submission of online application, अगर आप ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट कर देंगे उसके बाद आपका चालान जो है वो जनरेट होके आ जाएगा, जैसे आपने पहले अपलोड जो है वो डाउनलोड किया था चालान, उसकी वीडियोज़ ऑलरेडी अपलोडेड है मेरी जो है वो चालान डाउनलोड करने की और कैसे अप्लाई करेंगे वो सारी चीज़ें ऑलरेडी जो है वो मेरी वीडियोस बनी हुई हैं, ठीक है। How to apply in STS आप लिखेंगे, P S T S same ही आ जाएगा क्योंकि प्रोसेस सेम ही है, ठीक है। उसके बाद जो है applying for category will pay, अभी ये वाली चीज़ जो है आपको लाजमी समझनी है, ठीक है। इसमें तीन कैटेगरीज हैं, ग्रेजुएशन की है, इंटरमीडिएट की है और मेट्रिकुलेशन की है, ठीक है। अगर आप किसी एक पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे तो आपका जो आपकी जो फीस होगी वो थ्री हंड्रेड फिफ्टी होगी, साढ़े तीन सौ होगी, ठीक है। लेकिन अब अगर आप दूसरी कैटेगरीज के लिए अप्लाई करेंगे तो फिर आपको पहली कैटेगरी की जो फीस होगी वो 350 होगी और दूसरी कैटेगरी की जो फीस होगी वो 700 होगी, यानी कि अलग से, ठीक है। काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे समझ रहे हैं कि भाई 350 और 350 700, ऐसे नहीं होगा। 350 अलग से पेड करनी होगी, 700 अलग से पेड करनी होगी, टोटल आपको जो है वो 1050 रुपीज़ जो है वो पेड करने होंगे अगर आप दो कैटेगरी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो।
अगर आप तीन कैटेगरीज के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो पहली कैटेगरी की आपकी जो फीस होगी वो 350 होगी, दूसरी की होगी 700 और तीसरी की भी होगी 700, यानी कि आपके टोटल जो होंगे वो होंगे 1750 रुपये आपके जो टोटल जो है आपको पेड करने होंगे तीन कैटेगरीज के लिए, अगर आप तीन कैटेगरी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो, ठीक है। और ये आप किस में चालान पेड करेंगे, किसी भी ABL और MCB की बैंक में जो है वो पेड करेंगे और आपको फ़ी जो है वो रिफंडेबल नहीं होगी, आपको वापस नहीं की जाएगी, ठीक है। उसके बाद जो है candidates can apply for more than one category by paying separate challan for each category. अगर आप एक से ज़्यादा कैटेगरी में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको हर एक चालान के लिए, हर एक कैटेगरी का अलग अलग चालान आपको पेड करना होगा, ठीक है। ऐसे ही ये दूसरी चीज़ें, अगर आप कोई भी जो है वो गलत चीज़ अपलोड करते हैं, कोई आप जो है वो गलत इन्फॉर्मेशन वहाँ पे देते हैं, यानी कि आप फेक इन्फॉर्मेशन देते हैं, तो फिर आपकी जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट की जाएगी। और अगर वो आप गलत इन्फॉर्मेशन दे देते हैं, आपको जॉब मिल भी जाती है, लेकिन अगर आप जो है एक साल दो साल बाद पकड़े जाते हैं तो फिर आपकी सर्विस जो है वो आपको टर्मिनेट किया जाएगा और आपकी एम्प्लॉयमेंट जो है आपकी ख़त्म की जाएगी, ठीक है। और जनरल एज रिलैक्सेशन जो है वो shall be applicable as per government of Sindh rules. Government of Sindh के जो रूल्स हैं 15 ईयर्स एज रिलैक्सेशन होती है, यानी कि इनकी जो ऑलरेडी एज दी गई है वो 18 से 30 साल है, 15 साल और रिलैक्सेशन आपको मिलेगी, यानी कि टोटल आपकी जो होगी 45 साल तक के जो लोग हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। डिसेबल और माइनॉरिटी की कोटा जो है वो अलग से दी गई है, ठीक है। टी ए डी आपको नहीं दिया जाएगा। इसकी लास्ट डेट जो है वो 30 नवंबर 2021 है, ठीक है। फॉर अपडेट एंड अनाउंसमेंट के लिए आपके पास ये वेबसाइट दी गई है, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने वेबसाइट जो ओपन होकर आ जाएगी, या फिर ये आप लिखेंगे तो आपके सामने वेबसाइट ओपन होकर आ जाएगी, ठीक है। और ये अगर आपको कोई क्यूरी है, अगर आपको कोई भी मसला है तो इनका नंबर दिया गया है, ठीक है। आपको ये नज़र नहीं आ रहा होगा क्योंकि मेरी जो है नीचे पट्टी दी गई है यहाँ पे ये लो, तो ये नंबर आपको जो है मैं रीड करके बताता हूँ। इनका जो नंबर है वो ज़ीरो सेवन वन है और five six double four two double zero ये इनका नंबर है, ठीक है, कॉन्टैक्ट नंबर। ये मैं आपको जो है इसका पिक्चर भी इसकी मैं आपको यहाँ पे साइड पे दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे ये पिक्चर देख लें, इनका कॉन्टैक्ट नंबर है। अगर आपको कोई क्यूरी है तो इस पर आप जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इनकी आ, मैंने आपको ये सारी इनकी जो टर्म्स एंड कंडीशन जो भी चीज़ें मैंने आपको समझा दी। अभी इसके लिए आपको अप्लाई कैसे करना होगा वो करते हैं हम, ठीक है। अप्लाई करने के लिए आपको जो है apply dot S T S dot net dot P K वो आप जो है वेबसाइट ओपन करेंगे, ठीक है। ये मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, ये वेबसाइट है apply dot S T S dot net dot P K. तो ये आप लिखेंगे और एंटर करेंगे तो आपके सामने जो है वो STS पोर्टल जो है वो ओपन होके आ जाएगा, ठीक है। तो STS पोर्टल जैसे ही ओपन होगा तो उसमें आप आपकी अगर ऑलरेडी आईडी बनी हुई है तो आप जो है वो लॉगिन करेंगे, अपना सी सी नंबर ऊपर लिखेंगे, उसके बाद जो आपका कोड होगा नीचे वो वाला लिखेंगे, ठीक है। मेरा ऑलरेडी यहाँ पे लिखा हुआ है।
मेरा ऑलरेडी यहाँ पे लिखा हुआ है तो ये मैं, मैं इसको जो यहाँ पे लॉगिन करता हूँ। तो लॉगिन करने के बाद आपका जो है वो आ, ये आपकी STS आईडी जो है वो लॉगिन होके आ जाएगी। जैसे ही लॉगिन होके आती, आती है तो आपके सामने जो है वो पोस्टर्स आ जाएंगे, ठीक है। ये जैसे लोड करता है तो नीचे हम आते हैं, सिंध इमरजेंसी रेस्क्यू ये एक अलग से पोस्टर्स हैं, लेकिन नीचे दो दूसरी पोस्टर्स दी गई हैं, ये वाली services general administration and coordination department government of Sindh, ठीक है। तो इस पर आप व्यू पोस्टर्स पे क्लिक करेंगे, ठीक है। मैंने ऑलरेडी जो है वो ग्रेजुएशन और इंटरमीडिएट की पोस्ट के लिए अप्लाई कर दिया है, लेकिन अप्लाई कैसे होगा मैं आपको तीसरे नंबर वाली जो कैटेगरी है उसके लिए मैं आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा। वैसे ही सेम तरीके से सबके सब में जो है अप्लाई होगा। ये ग्रेजुएशन की कैटेगरी है, इसमें जो है क्वालिफिकेशन लिखी गई है इसकी, ठीक है। आपको जो है अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है, ठीक है। तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है, तो इसके लिए मैं अप्लाई नहीं करूंगा। आप जस्ट अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे क्योंकि आपकी आपका जो फॉर्म है ऑलरेडी फिल किया गया है। उसके बाद इंटरमीडिएट की कैटेगरी है, उसमें भी आप जस्ट अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म जो है अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद तीसरी इसमें कैटेगरी है मेट्रिकुलेशन कैटेगरी, तो इसके लिए आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कैसे फॉर्म आएगा। तीनों कैटेगरीज का अप्लाई करने का तरीका बिल्कुल सेम ही है। तो आपके सामने कैसे फॉर्म आएगा, किस किस तरीके से आपके पास चालान आएगा, आप जस्ट यहाँ पे अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक टर्म्स एंड कंडीशन वाला फॉर्म आ जाएगा। उसको आपको जो है वो एक्सेप्ट एंड सबमिट करना होगा। यहाँ पे आप एक्सेप्ट एंड सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है वो चालान जनरेट ओके करेंगे तो फिर आपके सामने जो है वो चालान जनरेट होके आ जाएगा, ठीक है। ये देखें चालान जनरेट हो रहा है, ये आपके सामने चालान जो है वो जनरेट होके आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये चालान आ गया है। अब ये देखें मैंने तीनों कैटेगरीज के लिए अप्लाई किया था। ये देखें मेट्रिकुलेशन कैटेगरी ऊपर लिखा गया है, दूसरा जो है वो intermediate category है और तीसरा जो है यहाँ पे ग्रेजुएशन की कैटेगरी है, ठीक है। तो अभी हम आते हैं कि चालान कैसे डाउनलोड करेंगे। चालान अब ये देखें नीचे लिखा हुआ है डाउनलोड चालान, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपका चालान जो है वो डाउनलोड होके आ जाएगा, ठीक है। सेम चालान होगा आपका जो है, और हर जो है कैटेगरी का अलग अलग चालान होगा। हर एक कैटेगरी का आपको अलग अलग चालान पेड करना होगा और चालान किस तरीके से जो है वो पेड होगा और उस, उनकी जो फीस होगी वो कैसे कैसे होगी मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका अप्लाई होगा। अब इसका सिलेबस कौन सा है, इसका सिलेबस जो है वो सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड का सिलेबस है और क्लास वन से लेकर क्लास इंटरमीडिएट तक है। क्लास वन टू थ्री तो बेसिक लेवल होती है, क्लास फोर से आप लोग जो है वो तैयारी कीजिएगा, ठीक है। और उसके लिए जो है सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड का मटेरियल जो है मेरी वेबसाइट पे ऑलरेडी अपलोडेड है। आप गूगल में जाके मेरा नाम लिखेंगे Samiullah Ramzan, इंटर करेंगे तो फर्स्ट लिंक पे मेरी वेबसाइट आ जाएगी। ये देखें educational globe फर्स्ट लिंक पे मेरी वेबसाइट आ गई है और इस पर मैंने जो है पीएससी जेएसटी के लिए मटेरियल अपलोड किया था, वो सेम ही मटेरियल होगा इन जो है टेस्ट्स में सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड का। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो मेरी वेबसाइट जो है वो अभी लोड होके आ जाएगी। जैसे ही वेबसाइट लोड होके आती है तो फिर यहाँ पे देखें सारी चीज़ें मेरी ऑलरेडी अपलोडेड हैं, पीडीएफ फाइल में अपलोडेड हैं, ठीक है। आप जो है वो पीडीएफ फाइल में सारी चीज़ें डाउनलोड कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं, जो भी आपको जिस भी चीज़ की आपको नीड है, ठीक है। यहाँ पे करियर अपॉर्चुनिटीज़ की जो है ऑलरेडी मेरे जो है वो पोस्ट अपलोड कर दी है, यहाँ पे अपडेट कर दी है, ठीक है। और पीएसटी के पेपर में जो है पास पेपर जो है वो भी यहाँ पे मैं मिस्टेक्स जो थी वो भी यहाँ पे मैंने रख दी और जो पास पेपर्स हैं वो भी मैंने यहाँ पे अपलोड कर दिए हैं, ठीक है। तो अभी देखें इसमें जो आपको जो भी चीज़ें डाउनलोड करनी होगी, बुक्स अगर आपको चाहिए होंगे एस टी के बुक्स तो यहाँ पे ऑलरेडी अपलोडेड हैं, साइंस के बुक्स हैं, मैथमेटिक्स हैं, इंग्लिश के हैं, कंप्यूटर के हैं, सोशल स्टडीज़ के हैं, सिंधी के हैं, सारे बुक्स यहाँ पे अपलोडेड हैं, ठीक है। डाउनलोड पीडीएफ मेरे चैनल पे जो भी आपके जो है वो इंग्लिश के सिनोनिम एंटोनिम्स जो भी बने हुए हैं उनका पीडीएफ यहाँ पे अपलोडेड है, और जो है साइंस के जो भी एमसीक्यूज बने हुए हैं उनके पीडीएफ यहाँ पे अपलोडेड हैं। अगर कोई भी एक पीडीएफ में यहाँ पे आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ, यहाँ पे साइंस पीडीएफ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है साइंस वाला पीडीएफ ये देखें सारे डाउनलोड होके यहाँ पे जो है लोड होके आ जाएंगे सारे। तो सा, सारी क्लासेस के क्लास एट तक, क्लास फोर से लेकर क्लास एट तक सारे यहाँ पे ये देखें अपलोडेड हैं एमसीक्यूज़ और पीडीएफ फाइल में अपलोड है। अगर हम मैं कोई एक पीडीएफ फाइल जो है वो डाउनलोड करता हूँ, ये जनरल साइंस क्लास एट वाली डाउनलोड करता हूँ, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है वो पेज लोड होके आ जाएगा। तो नीचे आएंगे तो नीचे डाउनलोड नाउ का ऑप्शन होगा, बटन होगा, यहाँ पे आप डाउनलोड नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये फाइल जो है वो क्लास एट की डाउनलोड होके आ जाएगी, ठीक है। तो ये थोड़ा लोड करेगी, लोड करने के बाद जो है आपकी फ़ाइल जो है वो जो है वो लोड होके आ जाएगी। तब तक हम जो है ये वेबसाइट देख लेते हैं। ये देखें आप कोई भी चीज़ अगर आप एमसीक्यूज रीड करना चाहते हैं तो एमसीक्यूज भी आपके सामने आ जाएंगे। jobs की अपडेट आपको चाहिए तो यहाँ पे आ जाएंगी। अगर आपको कोई सॉफ्टवेयर वगैरह डाउनलोड करने हैं, ठीक है, नॉर्मल वाले तो ये यहाँ पे होंगे। अभी हमारी जो है फाइल डाउनलोड होके आ गई है, हम देखते हैं यहाँ पे ये लोड हो रही है अभी, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे रीड कर सकते हैं। अगर आप पीसी पे हैं तो, अगर आप मोबाइल पे हैं तो डायरेक्ट आपकी जो है वो डाउनलोड होके आ जाएगी। ये देखें सारी चीज़ें इसमें डाउनलोड होके आ गई। ये देखें आप एमसीक्यूज़ इसके देख सकते हैं यहाँ पे। ये देखें सारी सारे एमसीक्यूज़ यहाँ पे हैं, ठीक है। आप इनको नीचे करेंगे तो आपके सामने ये सारे एमसीक्यूज़ आगे आ जाएंगे, आप रीड कर सकते हैं जो भी हैं, ठीक है। ये देखें, ओके। तो यहाँ पे आप सारी चीज़ें पीडीएफ में डाउनलोड कर सकते हैं, मेरी वेबसाइट पे ऑलरेडी अपलोडेड है, ठीक है। तो दोस्तों ये थी एक वीडियो, उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को आप लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपके पास मज़ीद ऐसी वीडियोस आसानी से पहुंच सकें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं अगली वीडियो में।